Hello guys, welcome back on my channel baby and you. और आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाली हूँ कि आप अपने घर पर ही उपटन कैसे बना सकते हैं। देखिए, हमेशा हमको सोप यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि सोप से हमारी स्किन जो है वो हार्श हो जाती है, इसलिए वीक में एक या दो बार आपको अपनी बॉडी पर उपटन ज़रूर लगाना चाहिए, जिसकी आप, जिससे कि आपकी बॉडी जो है वो अच्छे से डीपली क्लीन हो, आपकी बॉडी का अच्छे से नरिशमेंट हो और आपकी बॉडी जो है वो लॉन्ग लास्टिंग चले। मतलब कि आपकी स्किन जो है अगर उसको आप प्रॉपर हाइड्रेट करते हैं तो वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग टाइम तक चलती है और उस पर रिंकल्स वगैरह नहीं आते हैं। आज के इस उपटन में मैं यूज़ करने वाली हूँ हल्दी को। हल्दी जो है उसके अंदर बहुत सारी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसलिए जो हमारे स्किन में अगर कोई बैक्टीरिया होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, उसको ये किल करने में हेल्प करती है। दूसरी जो चीज़ है वो है हमारी कर्ड, जिसको कि हम दही कहते हैं। दही जो होता है वो एक तरीके का नेचुरल क्लींजर होता है। ये हमारा बेसन है जिसको हम यूज़ करेंगे। बेसन की हेल्प से ये सारी चीज़ें अच्छे से बाइंड हो जाती हैं और एक बहुत ही अच्छा सा उपटन हमारा बनके रेडी होता है। नेक्स्ट थिंग है हमारा लेमन। लेमन जो होता है उस, उसके अंदर बहुत सारी विटामिन सी होती है और लेमन जो है आपके जितना भी स्किन पर मैल होता है, डर्ट होता है, उसको क्लीन करने में हेल्प करता है। और जो फिफ्थ इंग्रेडिएंट है वो है हमारा ये कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल जो है वो एक बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र होता है, स्पेशली जिनकी ड्राई स्किन होती है उनके लिए ये एक तरीके का मैजिक का काम करता है। और इसीलिए हम एक ऐसा उपटन बना रहे हैं जिससे कि आपकी स्किन जो है वो साफ़ सुंदर तो हो ही, प्लस वो वेल हाइड्रेटेड रहे। तो ये कर्ड और जो कोकोनट ऑयल है ये आपकी स्किन को वेल हाइड्रेटेड रखते हैं। अब ये बनाना ऐसे है उपटन कि हमने लिया है टर्मरिक, जिसको कि हम हल्दी कहते हैं, और ये वन टीस्पून के अराउंड हमारा टर्मरिक पाउडर है। इसके अंदर हमको ऐड करना है वन स्पून के अराउंड कर्ड। ये मैंने वन स्पून के अराउंड कर्ड ऐड कर दिया है और इसमें अब हम ऐड करेंगे बेसन। तो इसमें मैंने वन स्पून के अराउंड बेसन ऐड कर दिया है और इसमें ही हमको ऐड करना है कोकोनट ऑयल और लेमन। तो हम पहले कोकोनट ऑयल ऐड कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें मैंने कोकोनट ऑयल ऐड करना स्टार्ट कर दिया है। तो वन स्पून के अराउंड आपको इसमें कोकोनट ऑयल ऐड करना है और अब लास्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें यूज़ करेंगे वो है लेमन। ये देखो, जैसे मैं लेमन को निचोड़ रही हूँ, इस टाइप से आपको एक हाफ लेमन जो है वो यूज़ कर लेना है और इसका बनाना है एक अच्छा सा फाइन पेस्ट। और जब इस फाइन पेस्ट को आप बना देंगे, ये देखो, और इसको अच्छे से हिलाएं जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी है वो बहुत अच्छी सी हो जाए, सारी चीज़ें एक दूसरे में मिल जाएं। और उसके बाद ये उपटन जो है आपको अपनी स्किन पर लगाना है।
इसको आप अपने हाथ पर, पैर पर, स्किन पर, गर्दन पर, टमी पर, कहीं भी जहां आपको ऐसा लगे कि मेरी स्किन जो है उसमें बहुत ज़्यादा सनटैन हो गया है, बहुत डर्टी हो गई है मेरी स्किन, तो वहाँ पर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इवन आप इसको फेस पर और गर्दन पर भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये सारे ही नेचुरल चीज़ें हैं, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप फेस पर लगाना चाहें तो आराम से लगाएं। और इस टाइप से जैसे मैं आपको बता रही हूँ, इसको थोड़ा सा लें और अपने हाथ पर ऐसे अप्लाई करें। इस टाइप से आपको अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद इसको 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। ऐसे अप्लाई करो, अप्लाई करने के बाद 15 मिनट के लिए छोड़ दो, जिससे आपकी स्किन की जितनी भी डर्ट है वो निकल जाएगी। तो ये बहुत ही सिंपल सा उबटन है जिसको आप अपनी स्किन को सुंदर दमकती हुई स्किन अगर आप चाहते हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप इसको ज़रूर यूज़ करें और जब आप यूज़ कर लें तो इसके रिज़ल्ट्स मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। Till then take care of yours, bye bye.